Hey everyone, welcome to my channel Replica World. आज हम पढ़ने वाले हैं kingdom Plantae का फोर्थ ग्रुप जिम्नोस्पर्म। तो चलिए शुरू करते हैं। टर्म जिम्नोस्पर्म सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था थियोफ्रेस्टस ने। Gymnosperms ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके पास ओव्यूल्स होता है पर वो ओवरी में एनक्लोज नहीं होता, यानी कि ओव्यूल्स ओवरी के अंदर नहीं होते हैं, नेकेड होते हैं। चाहे फिर हम बात करें फर्टिलाइजेशन से पहले की या बाद की। इसका मतलब ये है कि फर्टिलाइजेशन के बाद जब ओव्यूल चेंज होंगे सीड्स में, यानी कि ओव्यूल्स डेवलप हो जाएंगे सीड में, तो सीड भी नेकेड रहेंगे। Gymnosperms में मीडियम साइज प्लांट्स भी आते हैं, टॉल ट्रीज भी आते हैं, शर्ब्स भी आते हैं। यहाँ तक कि जो जायंट प्लांट होता है रेडवुड ट्री सिकोआ, वो भी Gymnosperms में ही आता है। अगर बात करें external features की, तो जो प्लांट बॉडी होती है जिम्नोस्पर्म की वो स्पोरोफाइट होती है और वो डिफ्रेंशिएटेड होती है रूट, स्टेम और लीव्स में, यानी कि ट्रू रूट, स्टेम और लीव्स होते हैं Gymnosperms में। जो इनका स्टेम होता है वो अनब्रांच भी हो सकता है जैसे कि cycas में होता है, ब्रांच भी हो सकता है जैसे कि pinus और सेड्रस में होता है। इनकी जो लीव्स होती हैं वो सिंपल भी हो सकती हैं और कंपाउंड भी हो सकती हैं। सिंपल का मतलब होता है एक सिंगल लीफ, कंपाउंड का मतलब होता है कि ग्रुप ऑफ लीव्स, बहुत सारी ग्रुप में हो सकती हैं लीव्स, यानी कि बंच की फॉर्म में भी हो सकती हैं। In cycas the pinnate leaves persist for a few years. Gymnosperms की जो लीव्स होती हैं वो उन्होंने ऐसे अडेप्ट कर लिया होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और विंड को झेल सकती हैं, यानी कि वहाँ पर भी सर्वाइव कर सकती हैं। अब जो कॉनिफर्स होते हैं, कॉनिफर्स एक टाइप के Gymnosperms होते हैं। तो जो कॉनिफर्स होते हैं उनकी जो लीव्स होती हैं वो तो बिल्कुल निडल जैसी होती हैं। आपने देखे होंगे बहुत सारे प्लांट्स हम लोग अपने घरों पर भी लगाते हैं Gymnosperms, जिनकी जो लीव्स होती हैं ना वो बिल्कुल सुई जैसी होती हैं, निडल जैसी। तो वो इसलिए होती हैं कि ताकि सरफेस एरिया कम हो जाए। सरफेस एरिया कम हो जाएगा तो वाटर लॉस भी कम हो जाएगा। भले ही हम उन्हें अपने घर में लगा लेते हैं पर नेचुरली वो ऐसी जगह पे पाई जाती हैं जहाँ पे थोड़ा पानी उनको कम ही मिलता है, तो इसलिए वो लीव्स का इतना ज़्यादा छोटा कर लेती हैं सरफेस एरिया कि वाटर लॉस ज़्यादा नहीं होता। Gymnosperms की जो लीव्स होती हैं वो माइक्रोफाइलस भी हो सकती हैं, मेगाफाइलस भी हो सकती हैं। माइक्रोफाइलस लीव्स का मतलब ये होता है कि वो सिंपल होंगी, साइज में स्मॉल होंगी और वेन भी अनब्रांच्ड होगी, यानी सिंगल होगी, यानी कि लीव्स बहुत ज़्यादा सिंपल होंगी। मेगाफाइलस की अगर बात करें तो मेगाफाइलस में जो लीव्स होंगी वो बड़ी-बड़ी होंगी और वेन्स भी ब्रांच्ड होंगी। रूट की बात करें तो जिम्नोस्पर्म में जो रूट्स होती हैं जनरली टैप रूट्स होती हैं, यानी नॉर्मल रूट्स होती हैं।
पर कुछ जेनरा में जो रूट्स होती हैं उनमें फंगल एसोसिएशन भी होता है, यानी वो फंगस के साथ मिलकर एसोसिएशन में रहती हैं, जिसको हम माइकोरिजा बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है pinus. कुछ रूट्स में क्या होता है कि रूट्स एसोसिएशन में रहती हैं नाइट्रोजन फिक्स करने वाले साइनोबैक्टीरिया के साथ में, उस एसोसिएशन को हम बोलते हैं कोरेलॉइड रूट्स। इसका एग्जाम्पल है cycas. कुछ जिम्नोस्पर्म होते हैं जिनमें ड्वार्फिज्म भी देखने को मिलता है। वो इसलिए होता है कि कहीं कहीं पे क्या होता है, विंड की जो वेलोसिटी होती है, जिस स्पीड से विंड हवाएं यानी कि चल रही होती हैं, तो वो बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए उसको अडेप्ट करते हुए Gymnosperms छोटे हो जाते हैं। अब बात करते हैं हैबिटेट की। पहली चीज़ ये कि Gymnosperms पेरिनियल होते हैं, यानी बहुवर्षी होते हैं, दो या दो से ज़्यादा सालों तक ये जी सकते हैं। ऐसे नहीं है कि कोई सीजनल प्लांट है, एक सीजन में आए और नेक्स्ट सीजन में ख़त्म हो गए, ऐसा नहीं होता है। ये पेरिनियल होते हैं, ये ज़ीरोफिटिक होते हैं या एवरग्रीन भी हो सकते हैं। ज़ीरोफिटिक का मतलब है कि ऐसी कंडीशन में रह सकते हैं जहाँ पर इन्हें पानी कम मिले, जैसे कि डेजर्ट में। एवरग्रीन भी हो सकते हैं, ऐसी जगह पर भी रह सकते हैं जहाँ पर रेनफॉल अच्छी खासी होती है। आर्बोरियल होते हैं और वुडी प्लांट्स होते हैं। ये वुडी ट्रीज की तरह ग्रो कर सकते हैं, बुशी शर्ब्स की तरह भी ग्रो कर सकते हैं और रेयरली क्लाइंबर्स भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं reproduction के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं स्पोर्स के बारे में। Gymnosperms हेट्रोस्पोरस होते हैं, यानी कि इनमें दो टाइप के स्पोर्स पाए जाते हैं, हैप्लोइड माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर्स। सबसे पहले नोट करने वाली बात यह है कि जो इनके स्पोर्स हैं वो हैप्लोइड हैं, यानी कि उनमें सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम होगा। तो जो स्पोर्स होंगे वो माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर्स होंगे। माइक्रोस्पोर्स मेल स्पोर्स होंगे और मेगास्पोर्स फीमेल स्पोर्स होंगे। ये जो दोनों टाइप के स्पोर्स हैं ये स्पोरेंजिया में बनते हैं और जो स्पोरेंजिया है वो स्पोरोफिल पर होता है और जो स्पोरोफिल होते हैं वो अलग-अलग टाइप से अरेंज रहते हैं, पर जिम्नोस्पर्म में वो स्ट्रोबिलस या कोन्स की फॉर्म में अरेंज रहते हैं। तो बेसिक फंडा ये है कि स्पोर्स बनेंगे स्पोरेंजिया में और स्पोरेंजिया होंगे स्पोरोफिल के ऊपर। अब बात करते हैं मेल गैमेटोफाइट के बारे में। तो वो स्ट्रोबिलाई जिसके पास माइक्रोस्पोरोफिल्स होंगे और उनके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे, वो होगा माइक्रोस्पोरेंजिएट या फिर मेल स्ट्रोबिलाई। जो माइक्रोस्पोर है वो डेवलप हो जाएंगे मेल गैमेटोफाइट में, जो कि बहुत ही रिड्यूस होते हैं। तो यहाँ से हमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चलता है कि जो Gymnosperms होते हैं उनका जो गैमेटोफाइट होता है वो हाईली रिड्यूस होता है, रिड्यूस साइज का होता है और कुछ ही सेल्स होते हैं इसके अंदर। तो ये जो रिड्यूस गैमेटोफाइट है जिम्नोस्पर्म का, इसको पोलन ग्रेन बोलते हैं। पोलन ग्रेन का जो डेवलपमेंट होता है वो माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर ही होता है। तो ये है pinus का मेल कोन, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है मेल कोन का। तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये है माइक्रोस्पोरोफिल, और माइक्रोस्पोरोफिल के अंदर ही होते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम, जिनके अंदर होते हैं पोलन ग्रेन। तो पोलन ग्रेन अंदर है माइक्रोस्पोरेंजियम के, और पोलन ग्रेन के अंदर होता है मेल गैमेट।
अब बात करते हैं फीमेल गैमेटोफाइट के बारे में। जिन कोन्स के पास मेगास्पोरोफिल्स होते हैं और उनके अंदर ओव्यूल्स होते हैं, यानी कि मेगास्पोरेंजिया होते हैं, और जो मेगास्पोर मदर सेल होता है वो डिफ्रेंशिएटेड होता है और सेल से न्यूक्लियस के अंदर। तो जो हमारा ओव्यूल होता है उसके अंदर डिफरेंट टाइप्स के सेल होते हैं, उसमें से मेगास्पोर मदर सेल होता है वो सबसे अलग होता है। न्यूक्लियस होता है वो एक एनवलप से प्रोटेक्टेड रहता है और उसी एनवलप को ओव्यूल बोला जाता है, यानी कि ओव्यूल के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर एक टाइप का सेल होता है जिसको बोला जाता है मेगास्पोर मदर सेल। जो ओव्यूल होता है वो प्रेजेंट होता है मेगास्पोरोफिल पे और मेगास्पोरोफिल मिलकर बनाते हैं फीमेल कोन्स। जो मेगास्पोर मदर सेल होता है वो मियोटिकली डिवाइड करके चार मेगास्पोर्स बनाता है, यानी उसमें रिडक्शन डिवीजन होता है और फिर बन जाते हैं चार मेगास्पोर्स। मेगास्पोर मदर सेल पहले मियोटिकली डिवाइड करके चार मेगास्पोर्स बनाएगा, उसमें से एक मेगास्पोर बनेगा फीमेल गैमेटोफाइट, जिसमें कि दो या दो से ज़्यादा आर्चिगोनिया यानी कि फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होंगे। जो मल्टी सेलुलर फीमेल गैमेटोफाइट होता है ना, वो भी मेगास्पोरेंजियम में ही रहता है। ये है pinus का फीमेल कोन, ये इसका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है। तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये है मेगास्पोरोफिल, जैसे कि मेल में हमने देखा था माइक्रोस्पोरोफिल था, तो क्योंकि ये फीमेल कोन है तो इस पे होगा मेगास्पोरोफिल। मेगास्पोरोफिल पे होगा मेगास्पोरेंजिया यानी कि ओव्यूल, और ओव्यूल के अंदर ही होगा आर्चिगोनिया जो कि है फीमेल सेक्स ऑर्गन, और आर्चिगोनिया के अंदर ही होगा फीमेल गैमेट। और इधर हम देखते हैं pinus का ओव्यूल, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है ओव्यूल का। तो यहाँ पर ये जो ऊपर की तरफ है माइक्रोपाइल, ये वो जगह है, ये वो ओपनिंग है जहाँ से पोलन ट्यूब आएगी, यानी पोलन ग्रेन यहाँ पे लैंड करेगा और यहाँ से फिर क्या होगा, पोलन ट्यूब बनना शुरू होगी। तो इस तरीके से पोलन ट्यूब नीचे आएगी और वो आर्चिगोनिया तक पहुंचेगी। और आर्चिगोनिया क्या है, आर्चिगोनिया है फीमेल सेक्स ऑर्गन जिसके अंदर फीमेल गैमेट है। तो यहाँ से धीरे धीरे पोलन ट्यूब आएगी और पोलन ट्यूब के अंदर होगा मेल गैमेट। ये जो आप आउटर लेयर देख रहे हैं ये आउटर फ्लैशी लेयर है, ये, ये है इनर फ्लैशी लेयर और ये है मिडल स्टोनी लेयर। ये जो आप देख रहे हैं पूरा ये है फीमेल गैमेटोफाइट, और फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर है आर्चिगोनियम जो कि है फीमेल सेक्स ऑर्गन जिसके अंदर है फीमेल गैमेट। और ये जो आप बाहर की तरफ देख रहे हैं पूरा एरिया, इसको बोलते हैं न्यूक्लियस। तो इस तरीके से ये है ओव्यूल, और ओव्यूल को ही क्या बोलते हैं हम, मेगास्पोरेंजियम। अब जो मेल और फीमेल कोन्स होते हैं यानी स्ट्रॉबिलाई होते हैं, वो एक ट्री पर भी हो सकते हैं, यानी सेम ट्री पर हो सकते हैं मेल और फीमेल कोन्स, जैसे कि pinus में। अलग अलग पे भी हो सकते हैं, जैसे कि cycas में जहाँ पर मेल कोन्स अलग प्लांट पर होते हैं और मेगास्पोरोफिल अलग पर होते हैं।
अगर हम Gymnosperms की बात करें तो जिम्नोस्पर्म में जो मेल और फीमेल गैमेटोफाइट्स होते हैं उनका कुछ अपना इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होता, यानी वो स्पोरोफाइट पर ही डिपेंड करते हैं, उस पर डिपेंडेंट होते हैं। अब बात करते हैं फर्टिलाइजेशन की। तो क्या होता है, जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वो रिलीज होते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम में से। जो पोलन ग्रेन होते हैं उसके अंदर मेल गैमेट होता है। तो क्या होता है, एयर की हेल्प से या फिर किसी इंसेक्ट की हेल्प से क्या होता है, वो पोलन ग्रेन्स पहुँच जाते हैं मेगास्पोरोफिल के पास, और मेगास्पोरोफिल में ओव्यूल पर एक ओपनिंग होती है, वहाँ तक वो पहुँच जाते हैं और फिर वहाँ पर बननी स्टार्ट होती है पोलन ट्यूब। और फिर पोलन ट्यूब के अंदर क्या होता है, मेल गैमेट, और पोलन ट्यूब की हेल्प से वो मेल गैमेट धीरे धीरे पहुँच जाता है आर्चिगोनिया में, और फिर वहाँ पे वो फीमेल गैमेट के साथ फ्यूज कर जाता है और बन जाता है जाइगोट। तो इस फ्यूजन को ही, जहाँ पर मेल और फीमेल गैमेट एक दूसरे के साथ फ्यूज करेंगे, उसको फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। और फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बन जाएगा, जाइगोट डेवलप हो जाएगा एम्ब्रियो में, और जो ओव्यूल था वो डेवलप हो जाएगा सीड में। और जो ये सीड होंगे इनके ऊपर कोई भी कवरिंग नहीं होगी, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा था कि ओव्यूल के ऊपर कोई ओवरी की कवरिंग नहीं होती है, तो इसलिए क्योंकि ओव्यूल सीड में बदल गया है तो सीड पर भी कोई भी कवरिंग नहीं होगी। जैसे ही मेल और फीमेल गैमेट एक दूसरे से फ्यूज करेंगे हो जाएगा फर्टिलाइजेशन, और फर्टिलाइजेशन होने के बाद बनेगा जाइगोट, और जाइगोट के बाद क्या होगा, फर्दर डिविजन्स होंगे, फिर बनेगा एम्ब्रियो। पहले बनेगा 4 cell embryo, then 8 cell, 12 cell, 16 cell, इस तरीके से एम्ब्रियो बनेंगे। फिर एक फुली डेवलप्ड एम्ब्रियो बन जाएगा जिसमें ऊपर की तरफ होगा प्राइमरी सस्पेंसर और नीचे की तरफ होगा सस्पेंसर। तो ये जो एम्ब्रियो है ये किसके अंदर होगा, ये होगा सीड के अंदर, क्योंकि हमने पहले देखा था कि जो फर्टिलाइजेशन होगा वो किसके अंदर होगा, ओव्यूल के अंदर। तो जो जाइगोट बनेगा या जो एम्ब्रियो बनेगा वो ओव्यूल के अंदर होगा, क्योंकि फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल भी सीड में चेंज हो जाता है, इसलिए मैंने बोला कि एम्ब्रियो किसके अंदर होगा, सीड के अंदर। और जैसे कि हमने पहले पढ़ा था कि Gymnosperms में जो सीड होता है वो नेकेड होता है, वो किसी भी ओवरी में एनक्लोज नहीं होता। आगे जो हम एंजियोस्पर्म पढ़ेंगे उसमें क्या होता है, सीड ओवरी से एनक्लोज रहता है और ओवरी फर्टिलाइजेशन के बाद बन जाती है फ्रूट। तो आपने देखा होगा जितने भी हम फ्रूट्स खाते हैं, फॉर एग्जाम्पल एप्पल, तो एप्पल के अंदर उसके सीड होते हैं ना, तो इसीलिए होते हैं कि जो सीड होता है वो बन, बना होता है ओव्यूल से डेवलप होके, और जो ओवरी होती है वो बन जाती है फ्रूट। तो जिम्नोस्पर्म में ऐसा कुछ नहीं होता, जिम्नोस्पर्म में जो सीड्स होंगे वो नेकेड होंगे, उस पर कोई फ्रूट ओवरी कुछ भी नहीं होगा। जो ये हम ऊपर की तरफ देख रहे हैं ये है पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर। तो ये जो आउटर लेयर है इसको बोला जाता है एक्साइन और इनर वाले को बोला जाता है इंटाइन, और ये होते हैं cycas, और ये होता है मेल गैमेट। तो जैसे ही पोलन ग्रेन पहुँचता है माइक्रोपाइल तक, तो कुछ केमिकल को सेंस करके, क्योंकि वहाँ पर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं उनको सेंस करके पता चल जाता है पोलन ग्रेन को कि अब पोलन ट्यूब बनाने का टाइम आ गया है। तो क्या होता है, पोलन ट्यूब बनती है और पोलन ट्यूब के थ्रू ही जो मेल गैमेट होता है वो पहुँचता है आर्चिगोनिया तक, और फिर वहाँ पर क्या होता है, मेल और फीमेल गैमेट का हो जाता है फ्यूजन और हो जाता है फर्टिलाइजेशन।
अब देखिए ये, ये जो फर्स्ट वाली पिक्चर देख रहे हैं ये है cycas, जो सेकंड वाली है वो है pinus और थर्ड वाली है गिंको। जो Gymnosperms होते हैं वो इकोनॉमिकली भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके कुछ इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक यूज़ हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट है ऑर्नामेंटल। तो जो Gymnosperms होते हैं वो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए लोग उन्हें अपने गार्डन्स में भी लगाते हैं। कुछ स्पीशीज़ होती हैं जो कि गार्डन्स में लोग लगाते हैं ज़्यादातर, जैसे कि cycas रिवोल्टा, गिंको बाइलोबा और बायोटा ओरिएंटालिस, इनको गार्डन में लगाया जाता है। अब इसको वुड के पर्पज से भी यूज़ किया जाता है। बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, उनमें से एक है सिड्रस डिओडारा, जिसको रेलवे स्लीपर्स बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। तीसरी चीज़ आती है रेजन्स, इनको रेजन्स के लिए भी यूज़ किया जाता है, एम्बर के लिए भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि एक स्पीशीज़ है पाइनेट सक्सीनीफेरा, जिसको एम्बर के लिए यूज़ किया जाता है। बाकी और भी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हैं, जैसे कि मेडिसिन में भी Gymnosperms को यूज़ किया जाता है, तो ऐसे बहुत सारी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है। तो इसी के साथ हमारा ग्रुप जिम्नोस्पर्म कंप्लीट हो चुका है। I hope कि आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आया हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, share करें और मेरे चैनल को subscribe करें।